नमस्ते, आप सभी का स्वागत है आज की इस परिचर्चा में। और आज है Election Gossip, क्योंकि इलेक्शन डिक्लेयर हो चुके हैं तो गपशप का सीजन भी शुरू हो चुका है। और आज की गपशप के लिए है हमारे साथ ओंकार जी, Abhishek Tiwari जी और धीरेन्द्र जी आज पकड़ में आ गए हमारी।
नमस्कार।
नमस्कार धीरेन्द्र जी।
नमस्कार सर, नमस्कार तमाम दर्शकों को भी और सब गुरुजनों को।
तो चूंकि धीरेन्द्र जी बहुत दिनों बाद पकड़ में आए हैं तो धीरेन्द्र जी से ही आरंभ करते हैं। धीरेन्द्र जी, आपने बहुत सारे ओपिनियन पोल देख लिए, आपके न्यूज़ नेशन ने कोई ओपिनियन पोल नहीं किया क्या?
आ, अभी नहीं हम लोगों ने किया है, हम लोगों के पास रिपोर्टर्स निकले हुए हैं, अलग-अलग जगह पर हैं, लेकिन हमने अभी किसी उससे कोई पोल नहीं किया, मतलब कोई एजेंसी के साथ, क्योंकि बहुत लंबे अरसे से हम लोग पोल को देख भी रहे हैं, फिर बहुत ज़्यादा उनकी उस पर अब ज़्यादा हम लोग ये कोशिश करते हैं कि रिपोर्टर्स पर ही रहें जो ग्राउंड में घूम रहे हैं, उनके आधार पर ही बात करते हैं। तो हम लोगों के एज ए चैनल के तौर पर अगर आप बात करते हैं तो हम लोगों ने अभी तक कोई पोल नहीं किया है इस पूरे चुनाव में के लिए।
तो क्या एजेंसीज की विश्वसनीयता नहीं है, क्या कारण क्या है?
देखिए, ज़्यादातर हम लोग अभी ये देखा है कि ज़्यादातर में वो जो डाटा जिस तरह से कलेक्ट होता है, मुझे लगता है कि भारत जैसे डाइवर्स कंट्री में खासतौर से हर एक राज्य में जब हम लोग देखते हैं तो ज़्यादातर डाटा जो कलेक्शंस होता है वो फिर भी बहुत छोटा होता है। हालांकि बहुत बार अब थोड़ा मैं ये कहूँगा कि वेटेज देनी शुरू हुई है, थोड़ा सा कैलकुलेशन ठीक होना हुआ है शुरू, लेकिन आज भी बहुत सेलेक्टिव उस पर है। और इसको बार-बार यही कह सकते हैं, मैं आज भी ये मानता हूं कि एजेंसीज की विश्वसनीयता को मैं कहीं ना कहीं कम से कम इलेक्शंस की समझ के बारे में अभी उतनी ताकत, मेरा पर्सनल मत है ये और चैनल नहीं कर रहा है वो अलग बात है, लेकिन मैं खुद ये भी मानता हूं कि एजेंसीज के सारे हम लोग उस पूरे इलेक्शन को नहीं भापते हैं जो इलेक्शंस वाकई होता है, क्योंकि इलेक्शंस के बाद फिर हम लोग नई टर्मिनोलॉजी गढ़ते हैं और उसको अपने दिए गए सर्वे के मुताबिक फिट करने की कोशिश करते हैं। तो अभी तक कोई मुझे लगता है यही बहुत ज़्यादा नहीं है, मैं नहीं मानता हूँ कि वो अभी एक्यूरेट वाली बात स्थिति हमारे यहाँ है।
तो आपको क्या लगता है राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ के बारे में?
देखिए, मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैंने पिछली बार तीनों चुनाव, जो लास्ट चुनाव हुए थे, जिन सरकारों का अब कार्यकाल खत्म हो रहा है, मैंने उन तीनों राज्यों में खुद घूमा हूँ, सड़कों से लेके ढाणियों से लेके और अचानक मार के जंगलों तक में मैं खुद गया हूँ, सीरपुर जैसी जगह में भी।
लेकिन जो मुझे लगता है कि पिछली बार के इर्द गिर्द ही है, कुछ चीजें जो व्यक्तिगत तौर पर तय की जा रही हैं, जैसे मध्य प्रदेश जैसे चुनाव में अगर आप छत्र लगाने का शौक पूरा कर दिया तो सर कटाने का मैं कर देता हूं, ये राणा के समय के विवाद की टिप्पणी में जिसने पूरा युद्ध हरा दिया था, तो उस तरह की स्थिति में वो हैं। आप देखेंगे एक ही दिन में तीन बड़े लोगों के बयान थे, जिसमें कैलाश विजयवर्गीय बयान दे रहे हैं कि साहब मैं सिर्फ विधायक बनाने के लिए थोड़ी चुनाव लड़ाया जा रहा है। दूसरे गोपाल भार्गव ने कहा साहब मुझे गुरुजी ने कह दिया कि आप चुनाव लड़िए, मैं तो तक गया था लेकिन गुरुजी ने कहा शायद कोई हाथ की रेखा है तो इसीलिए मुझे लड़ना है। और तीसरे सेम डे ही आपके शिवराज जी कह रहे थे कि भाई हमारी जनता से बातचीत है, आप बताइए मैं लड़ूं कि न लड़ूं, मैं मुख्यमंत्री पद बनूं कि न बनूं। तो जब उनसे पूछा गया कि साहब आप ये कह रहे तो कह रहे इसको गहरी गहराई जो समझ रखते हैं वही समझेंगे मेरे और उनके बीच के संवाद को। तो ये सारी चीजें फिर उतारे गए सारे मुख्यमंत्री पद के लिए जो उतारे गए सांसद हैं वो चुनाव की तरफ। तो एक स्थिति ऐसी है कि जनता एंटी इनकम्बेंसी जो जनरल होती है वो तो है ही, क्योंकि एक दो तीन पूरियां हो गई हैं, लेकिन उससे भी ज्यादा चूंकि एक पर्टिकुलर सेट ऑफ जो वोटर्स है मध्य प्रदेश में उनके पास बीजेपी के हमेशा से है। और जहां तक पिछली बार की सवाल है तो पिछली बार चुनाव में उनका एक परसेंट वोट बढ़ा था, वो जब आए थे तब भी उनका वोट परसेंटेज बढ़ा था बीजेपी का उस वक्त भी, जहां तक मुझे याद है अभी, क्योंकि वो पूरा डाटा एग्जैक्ट अभी रिकॉल नहीं कर रहा हूं। लेकिन उस स्थिति को आप आज भी बरकरार रखेंगे, लेकिन आपसी फूट बहुत मायने रखती है। और बीजेपी को अभी भी अपरहेज इसलिए है क्योंकि कमलनाथ कोई बहुत ज्यादा कन्विंसिंग लीडर नहीं है, उनको लेकर कोई बहुत एक मत नहीं है कि वो कुछ हो रहा है। तो मध्य प्रदेश में बीजेपी अगर अपनी इन फाइटिंग को रहती है तो बड़ी सफाई के साथ बड़े करीने से आगे बढ़ जाती है। लेकिन अब देखना होगा कि ये करते किस तरह से, क्योंकि ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग होगा। सीधे तौर पर आ, जो कहा जा रहा है कि ओल्ड गार्ड जाएंगे और ये हर आदमी आप चर्चा करेंगे तो शिवराज को लेकर बड़ा संशय में है। उसी तरह से जब हम आप राजस्थान की तरफ बढ़ते हैं तो हालांकि आपने बताया भी है कि रानी वाला मसला हल हुआ, लेकिन हमको अभी भी लग रहा है कि ये जीत रहे हैं बीजेपी वाले, लेकिन जितनी बड़ी जीत इनको मिल जानी चाहिए, यानी जो विधायक ऑटो में जाने चाहिए जो बीजेपी कांग्रेस के, वो एक ऑटो या एक मारुति 800 या वैन, उसकी बजाय ये लोग एक महीने बस करने के अभी भी इंतजाम में हैं। वरना तो जनता का मूड, जिस तरह की चीजें और जिस तरह का आ, आप एक के बाद एक घटना आपने देखी खुद, चाहे वो कन्हैया वो उसकी हो जब वो आईएसआईएस के अंदाज में गर्दन काटी गई, ये तमाम चीजें, उदयपुर की घटना हो, ये तमाम चीजें वहां दिख रही है। लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन, जिस तरह का ध्रुवीकरण करने की कोशिश खुद कांग्रेस भी बीच में, हालांकि उसको बहुत ज्यादा उन चीजों में फायदा वहां पता नहीं क्यों उस तरह की चीजों पर वो करती है, लेकिन वो सब दिख रही हैं। आज भी मुझे नहीं लगता कि सचिन पायलट को ये बहुत ही ताकत लगा के उसको लाना चाहते होंगे। बाकी जब हम आगे बढ़ते हैं, छत्तीसगढ़ एकमात्र स्टेट ऐसा दिख रहा है जहां की आपको कांग्रेस जो है थोड़ा मार्जिन में दिख रही है। उसके लिए अभी ग्राउंड पर मुझे नहीं लगता कि बहुत ज्यादा कांग्रेस आगे है, क्योंकि ग्राउंड पे अभी भी आ, ये जो योजनाएं थी, जो गोबर खरीदने वाली या तमाम चीजें, उनसे भूपेश बघेल ने एक बजट तो तैयार किया, और एक जो अब तो जाना पहचाना तरीका है, आप जानते हैं मीडिया को किस तरह से आ, एक बम्बार्डमेंट होता है एडवर्टाइजमेंट का या उसका किसी भी सरकार का हो, तो उसमें वो आगे जरूर दिख रहे हैं। लेकिन मुझे लगता है कि रमन सिंह जैसा चेहरा जिसकी कोई जरूरत नहीं है बीजेपी को वहां, जिसके पास बहुत ज्यादा ना वोट पहले थे ना अब है, वो सिर्फ ऐसे ही एक लीडरशिप थी जो किसी सरकार सेंट्रल की तरफ से दी गई वो लीडरशिप थी। इसके बावजूद वहां अगर कोई नतीजा इस तरह का आता है जो मतलब बहुत करीब हो जाए या बीजेपी मतलब अभी लोग नहीं मान रहे, लेकिन मुझे फिर भी लगता है कि हो सकता है कि बीजेपी आगे निकले, तो तब कोई आश्चर्य वहां
जी। अब चलते हैं हम ओंकार जी के पास। ओंकार जी, ये दुंदुभी बज चुकी है, चुनाव का बिगुल बज चुका है।
नहीं होना चाहिए। तेलंगाना मुझे लगता है कि किसी हाल फिलहाल के जी जी मेरी आवाज आपको
जी, आप आपका कट गया था कनेक्शन, तो मैं ओंकार जी के पास चला गया हूँ।
जी जी।
तो ये जो चुनाव की घोषणा वाले दिन ही हमास के समर्थन में एक रेजोल्यूशन पास कर दिया सीडब्ल्यूसी ने, कांग्रेस ने, और कहा कि हम तो सिर्फ और सिर्फ जाति पर लड़ेंगे। तो ये कांग्रेस का ये क्या रवैया है, आप क्या देखते हैं इसमें? आपने तो बहुत लंबे समय तक कांग्रेस को देखा है, आज इंडियन एक्सप्रेस में उसके बारे में विश्लेषण भी आया था।
<laughs> देखिए, पहले तो मैं एक और टिप्पणी जो धीरेन्द्र जी ने कहा ना, मध्य प्रदेश में जो अंतर्विरोध दिखाई दे रहे हैं, विजयवर्गीय कुछ दूसरे लोगों के बयान आ रहे हैं, तो मुझे लगता है धीरेन्द्र जी कि ये है एक रणनीति। अलग-अलग क्षेत्रों में कुछ नेता अपने को चुनाव जीतने के लिए भी, अपने मतदाताओं को यूनाइट करने के लिए भी इस तरह के बयान कई बार रणनीति के तौर पर देते हैं। वो <laughs> वो भी जानते हैं कि अगर भारतीय जनता पार्टी जैसी एक अनुशासित पार्टी के वो कार्यकर्ता हैं, तो वहाँ इस तरह के बयान देने की छूट किसी को नहीं होती है।
तो केवल अपने विधानसभा क्षेत्र के मतदाताओं को थोड़ा और एकजुट करने के लिए और अपने कार्यकर्ताओं में उत्साह भरने के लिए कई बार अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग नेता अपने आप को नेता के तौर पर या भावी मुख्यमंत्री के तौर पर प्रस्तुत कर देते हैं। इसके अलावा मुझे नहीं लगता कि उनकी बयानबाजी में कोई सीरियसनेस है, कोई गंभीरता है और उसको गंभीरता से लिया भी जाना चाहिए। मध्य प्रदेश के बारे में मैं एक टिप्पणी और करके फिर आपके मूल प्रश्न पे आऊँगा संजय जी। मध्य प्रदेश में पिछली बार भी दोनों दलों के बीच में सीटों का अंतर केवल पाँच का था। भारतीय जनता पार्टी ने 109 सीटें जीत ली थी और कांग्रेस ने 114 सीटें जीती थी। वोट ऑफ परसेंटेज का भी कोई बड़ा अंतर नहीं था। प्लस पॉइंट ये था 2018 के इलेक्शन में कि ज्योतिरादित्य सिंधिया कांग्रेस के साथ थे और भारतीय जनता पार्टी के साथ नहीं थे। अब ज्योतिरादित्य सिंधिया जैसे भी हैं, कुछ-कुछ क्षेत्रों में हो सकता है उनको लेकर के भी कुछ नाराजगियां हों, लेकिन वो एक प्लस पॉइंट बीजेपी के लिए है। अगर एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की शिवराज सरकार के खिलाफ कहीं था, तो शिवराज सिंह चौहान को बैक सीट पर बैठा करके और कई चेहरों को फ्रंट फुट पर ला करके एक हद तक वो चीज़ें नॉर्मलाइज करने की कोशिश की गई हैं। और अलग-अलग क्षेत्रों में जिस तरीके से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को भी मैदान में उतार दिया गया है, तो ये एक तरीके से मतदाताओं के लिए भी, कांग्रेस पार्टी के लिए भी एक सरप्राइज एलिमेंट है जो हमेशा रहता है नरेंद्र मोदी और अमित शाह की तरफ से। तो मुझे लगता है कि जो ये जिस सर्वे की बात हो रही थी एबीपी वगैरह का, वो सर्वे जो है वो कब हुआ था, क्या पैरामीटर्स हैं वो तो मैं नहीं जानता, लेकिन अगर हमास की तरफ से इजराइल पर हुए इस अटैक से पहले वो हुआ है, तो ये जो घटना इस समय हुई है इजराइल में और अब जो गाजा पट्टी में आ, चल रहा है एक मैच, इसका इन पांचों राज्यों के चुनाव पर असर आपको देखने को मिलेगा। विश्व में कहीं भी इस तरह की जब आतंकवादी वारदात होती है, उसका किसी न किसी रूप में कम से कम भारत जैसे देश पर असर होता है और भारत भी लहूलुहान हो चुका है। अस्सी के दशक में पंजाब में जो कुछ हुआ था हम भूले नहीं हैं, वो हमारे मन मस्तिष्क पर बिल्कुल ताज़ा है। किस तरीके से लालड़ू में और कई जगहों पर हिंदुओं को बसों से उतार करके लाइन में लगा करके भूना गया था। जम्मू कश्मीर में भी नब्बे के दशक में जो हुआ था उसको पूरा देश और कम से कम हिंदू तो कभी नहीं भूलेंगे कि लाखों की संख्या में उनको वहाँ से पलायन करना पड़ा था। मुंबई लहूलुहान किया गया था। कौन सा ऐसा शहर है देश का जहाँ आतंकवादी वारदातें ना हुई हों? जहाँ आप बैठे हैं संजय जी, जयपुर में भी सीरियल बम ब्लास्ट हुए थे। इसके अलावा चेन्नई को ले लीजिए, कलकत्ता को ले लीजिए, हैदराबाद को ले लीजिए, दिल्ली को कई बार निशाना बनाया गया। मुंबई में झवेरी बाजार से लेकर के और ताज होटल और ट्राइडेंट होटल और सीएसटी, कहाँ कहाँ क्या क्या नहीं हुआ था। तो ये जो हाँ, अतीत की जो घटनाएं हमारे स्मृति पटल पर हैं, ये कहीं ना कहीं हमें भयभीत करती हैं और यूनाइट भी करती हैं। यूनाइट इस मामले में करती हैं कि हमें ऐसे लोगों के साथ खड़ा होना है, ऐसे लोगों को अपना नुमाइंदा चुनना है, प्रतिनिधि चुनना है, नेता चुनना है जो हमारी रक्षा कर सकता हो। जो मुंबई का हमला हुआ था संजय जी, बहुत सारे दर्शकों को याद होगा, वो दो तीन चीज़ों के लिए याद किया जाता है। एक तो शिवराज पाटिल उस समय गृह मंत्री थे, उन्होंने तीन बार कपड़े बदले थे। दूसरा, इसके लिए भी याद किया जाता है कि इतनी बड़ी घटना होने के बावजूद तीन दिन तक केवल मुंबई ही नहीं दहली थी, पूरा हिंदुस्तान ही नहीं दहला था, पूरी दुनिया में उस फायरिंग की, बम धमाकों की गूंज सुनाई दे रही थी। और इतने बड़े हमले के बाद भी अगर कांग्रेस की मनमोहन सरकार ने ये जानते हुए भी कि ये सारे के सारे कराची से आए थे और ये पाकिस्तानी आतंकवादी हैं, जिनमें से एक पकड़ा भी गया था जिसको बाद में फांसी पर लटकाया गया, पाकिस्तान के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की थी इन लोगों ने। ये चीजें कभी देश भूलता है क्या? देश की जनता भूलती है क्या? एक अंतर तो हमें करके चलना पड़ेगा ना कि उनकी सरकार ने तो इतना बड़ा हमला होने के बावजूद पाकिस्तान के खिलाफ कुछ नहीं किया, लेकिन उड़ी में हुआ तो सर्जिकल स्ट्राइक हुई नरेंद्र मोदी के समय, पुलवामा में हुआ तो एयर स्ट्राइक हुई, और पठानकोट के बाद भी जो स्थितियां परिस्थितियां बनी थी जिनके लिए मोदी सरकार को आलोचना का सामना भी करना पड़ा था कि आपने आईएसआई को वहां पर एंट्री कैसे दे दी, उसके बाद से मोदी सरकार ने कोई गलती नहीं की है, वो एक चूक है। लेकिन इधर अगर हम देखें, जब पांच राज्य हमारे चुनाव में जाने वाले हैं और तब अगर गाजा पट्टी पर और गाजा पट्टी से लगते हुए इजराइल के इलाके पर इस तरह की वारदातें हो रही हैं, महिलाओं के साथ क्या बदसलूकी हुई है, लोगों के साथ बच्चों की गर्दन किस बेरहमी से, क्रूरता से, बर्बरता से काटी गई है, ये चीज़ें क्या असर नहीं डालती हैं चुनाव परिणामों पर? और उस पर कांग्रेस की मूर्खता, पहले दिन आप बयान जारी कर रहे हैं कि साहब जो बर्बर हमला हुआ है इजराइल पर, हम उसकी कड़े शब्दों में निंदा करते हैं, और जैसे ही केरल से रमेश चेन्निथला का बयान आता है, वैसे ही आप सीडब्ल्यूसी की बैठक में एक दूसरा प्रस्ताव पारित कर देते हैं और आपको फिलिस्तीन के लोगों के जीवन के सम्मान के और तमाम चिंताएं होने लगती हैं। तो कांग्रेस जब तक देखिए कांग्रेस का ये रवैया रहेगा, ये एक्चुअल में अतीत में जो इनकी हजामतें बनाई हैं लोगों ने, उसको भी भूल जाते हैं और अपने ही नेताओं की जो रिपोर्ट्स हैं उनको भी भूल जाते हैं। ए के एंटनी ने क्या रिपोर्ट दी थी 2011 में, उसको भी भूल जाते हैं और फिर मार खाने के लिए तैयार हैं। तो ये तो जैसे प्लेट में हलवा गरम-गरम परोस करके किसी को दे दिया जाता है, उसके लिए तैयार रहते हैं हमेशा कि चलो 5 राज्यों के चुनाव आ रहे हैं, ऐसा बयान दे दो कि सारे हिंदू यूनाइट हो जाएं और वो ठकाठक जो है भारतीय जनता पार्टी और कमल पर अपना मोहर लगा करके और हमारी पराजय सुनिश्चित कर दें।
<laughs>
जी।
चलिए जी, आप चलते हैं अभिषेक जी के पास। तो भाई हम देख रहे थे कल एबीपी न्यूज़ को। देखिए हमारा भी सर्वे चल रहा है, लेकिन आंकड़े हम अभी नहीं बताएंगे। तो हम, हम आंकड़े अभी इसके जब आ, सर्वे पूरा हो जाएगा, उसका विश्लेषण हो जाएगा, तब हम सामने लाएंगे। एबीपी न्यूज़ की बात करते हैं। हमें आश्चर्य इसलिए हुआ कि छत्तीसगढ़ में उन्होंने बता दिया कि उनतालीस से पैंतालीस भारतीय जनता पार्टी और पैंतालीस से इक्यावन कांग्रेस।
हम्म।
अब जो अभी तक सारी बात चल रही थी, हमारे राहुल गांधी ने भी यही कहा था कि भाई हम राजस्थान में समस्या में हैं। हालांकि परसों तो उन्होंने कह दिया था हम छत्तीसगढ़ भी हार जाएंगे, राजस्थान भी हार जाएंगे।
सीरियस उसकी बात को दिल पे मत लीजिए सर, राहुल गांधी की बात को दिल पे मत लिया कीजिए सर, एंजॉय कीजिए।
फिर लेकिन एबीपी न्यूज़ जो है वो आगे बता रही है, वहाँ भी इसी तरह का। वैसे हमारे भाई साहब जो है ना, वो सी वोटर वाले, वो बैलेंसिंग करने के लिए जाने जाते हैं। वो बीस बीस का गैप देके ऐसे कर देते हैं कि जिसमें कोई भी रिजल्ट सच आ जाए। तो वहाँ भी एज जो है वो कांग्रेस की बता रहे हैं। राजस्थान में ज़रूर वो निश्चिंत है कि हाँ भाई आ, किसी भी हालत में हमारे भाई साहब जो हैं वो नहीं आएंगे।
और राजस्थान की जो पहली लिस्ट आई है उससे इंडिकेशन हो रहा है कि भारतीय जनता पार्टी ने बहुत सोच समझ के और बड़ा बड़े सही टिकट दिए हैं
हम्म
और रानी को ठिकाने लगा दिया है। कम से कम ये मैसेज गया है, ये बड़ा डेवलपमेंट है।
हम्म, बड़ा डेवलपमेंट है। आ, मैं message हाँ
These are the takeaways. अब आप इसके ऊपर एक एक कर टिप्पणी करें।
स्टेप बाय स्टेप करेंगे, लेकिन सबसे पहले omkar chaudhary सर को बहुत बहुत धन्यवाद। आज तक हमको यही पता था कि 26/11 एक आरएसएस की साजिश है, लेकिन आज आप बताए हैं उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद कि नहीं नहीं इसके पीछे पाकिस्तान का भी हाथ था। वह दिग्विजय सिंह वहां पे थे, वो मध्य प्रदेश से थे इसीलिए
नहीं नहीं यार, देखिए ये आप सुनिए, आज मैंने एक ट्वीट किया था, उसको दोहरा देता हूँ।
मैं वो ट्वीट पढ़ा है इसीलिए मैंने बोला है जी।
उस ट्वीट को मैं दोहरा देता हूँ कि भाई अच्छा, तो बाकी ने नहीं देखा होगा कि कांग्रेस के अनुसार छब्बीस ग्यारह तो आरएसएस टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है कि वो छब्बीस ग्यारह उसकी साजिश थी, लेकिन हमास जो है वो एक सोशल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन है, एनजीओ है।
हाँ, आरएसएस के हम्म, सामाजिक संस्था, राइट राइट राइट, ये बात ठीक है। आपने अपडेट, ये भी अपडेट मैं दर्शकों को करने ही वाला था कि संजय सर ने बता दिया है कि हमास एक सोशल संस्थान है। देखिए, आध्यात्मिक गुरु फिलहाल राहुल गांधी के बदल गए। जब से मटन खा के यहाँ बिहार से, तो उनको लग रहा है कि जिसकी जितनी हिस्सेदारी उसकी उतनी भागीदारी के चक्कर में हिंदू को बांट देंगे। अब मुसलमान 100% कांग्रेस की तरफ शिफ्ट हो तो उसके लिए क्या करना हो, आपको समाजवादी पार्टी से भी बड़ा दिखाना होगा स्वयं को और दूसरी पार्टियों से भी। तो उन्होंने कहा नहीं फिलिस्तीन को समर्थन देते हैं। देखो, और वैसे भी मोदी जी ने लगातार दो ट्वीट कर दिए इस मुद्दे पे, तो अब तो उनसे अलग ही नीति अपनानी पड़ेगी, वो तो इजराइल के साथ खड़े हैं। सो ये बात है। अब आते हैं आपके बयान पे। सबसे पहले राजस्थान के आंकड़ों पे। मेरा ये मानना है सर कि मिनिमम बीजेपी 140 के आसपास सीटें जीतेंगी। वैसे धीरेन्द्र सर ने ठीक बात कही कि आंकड़ा और अच्छा राजस्थान में होना चाहिए था, लेकिन बीजेपी भी काफी दिनों तक कंफ्यूज रही थी रानी को लेकर के कि क्या चलेगा कैसे चलेगा। और दूसरी बात, अभी चुनाव आयोग से शिकायत की है राहुल गांधी। हम लोग गाजा पे ज्यादा डिस्कस कर रहे हैं, लेकिन हम भूल जा रहे हैं कि चुनाव आयोग को
आप लोगों को मैं एक बात करेक्ट कर दूं, इसका जो करेक्ट प्रोनाउंसिएशन है अरबिक में और उर्दू में, और इसलिए हिंदी में भी होना चाहिए, वो गाजा नहीं है, वो गजा है।
हम्म हम्म।
इसको गजा बोले।
हम गाजा मिठाई खाते हैं तो हमने सोचा वही होगा, साफ कर दो।
का अरे गाजा तो बिल्कुल गजहा टाइप का दिखता है, वो नहीं, गजा बोलिए, बोलिए गजा।
अच्छा, इतना बढ़िया उर्दू नहीं है तो चलेगा, खैर उस पे नहीं जाएंगे। मैं मुद्दे पे टिका रहूंगा सर कि राहुल गांधी और इवन कांग्रेस ने अभी एक चुनाव आयोग को कहा ऐसे कैसे चीटिंग है ब्रो, तुम इतना कम टाइम दोगे चुनाव की तैयारी का। अभी तक तो हम इंडिया अलायंस के मीटिंग में भी जीते, अभी तो हम कुछ डिसाइड ही नहीं कर पाए कि चुनाव कैसे लड़ना है। अकेले कमलनाथ बेचारा वहां पे एमपी में लड़ रहा था और छत्तीसगढ़ में चलो बघेल लड़ रहा था तो वो बीजेपी वाले नहीं लड़ रहे थे, वो ठीक है, लेकिन ये चीटिंग है। राजस्थान की तैयारी हमारे पास नहीं है और एमपी में भी हम कुछ तैयारी नहीं कर पाए, इतनी जल्दी कैसे चुनाव कराओगे, अभी तो हम कुछ अनाउंस ही नहीं किए हैं। तो खैर वो मुसीबत अलग है।
बीजेपी को देखें तो छत्तीसगढ़ में और मध्य प्रदेश में दोनों समय से काफी पहले टिकट वितरण हुआ। ये कर्नाटक और हिमाचल से टेक अवे है, इसको हम ऐसे भी देख सकते हैं। राजस्थान की पहली लिस्ट ये बता रही है कि बड़ी प्रिपरेशन के साथ बीजेपी राजस्थान चुनाव में भी जा रही है, वो प्रिपेयर्ड है। अब आते हैं आपका मूल प्रश्न की क्या छत्तीसगढ़ में भी जो बैलेंस करने के लिए, मेरा ये मानना है सर अभी भी छत्तीसगढ़ में इतना एक्साइटेड होने की आवश्यकता नहीं है। मुझे नहीं लगता कि बीजेपी 25 से 30 या 35 मैक्सिमम जाएगी, लेकिन सरकार भूपेश बघेल की बन जाएगी, ये मैं डेड श्योर हूं सर उस इलेक्शन में, क्योंकि बीजेपी ने छत्तीसगढ़ के नेतृत्व पे कोई काम नहीं किया। ऐसा नहीं कि घोटाले नहीं हुए, बहुत हुए हैं, लेकिन प्रोटेस्ट, विपक्षी पार्टी का काम होता है सांस नहीं लेने देना, और आप इतना इतने बेकार नहीं थे, आपको ठीक ठाक फिर भी सीटें मिली थी। तो आपके एमएलए, आपके एमपी छत्तीसगढ़ में कर क्या रहे हैं पिछले दो सालों से? उनका क्या योगदान है कि नरेंद्र मोदी आएंगे और जादू की छड़ी घुमाएंगे और आप चुनाव जीत जाएंगे? तो वहां, ये तो वहां होगा ना जहां पे नेक टू नेक फाइट रहेगा। अब आते हैं मध्य प्रदेश पे। पहला बयान आया कि भाई इरेडिकेट हिंदुत्व, तो इरेडिकेट हिंदुत्व कैसे करेंगे सर? दो कारण, उसका दो हो सकता है। मैंने पहले ही बता दिया दर्शकों को कि आजकल आध्यात्मिक गुरु बिहार से हैं राहुल गांधी के, तो इरेडिकेट करेंगे कैसे? उसके लिए मुसलमानों को यूनाइट करना होगा और हिंदुओं को जाति में विभाजित करना होगा। तो अपने मिशन मोड पे चल रही है, जैसा कि ए राजा ने कहा था कि मुंबई में आ, हमारी बैठक में भाई हो गया है ये सारा डिसीजन, तो उस मिशन मोड पे चल रही है। अब भारत की जनता और उस पर से भी मध्य प्रदेश सर, जहां पे संघ जो है ये माना जाता है कि वो भी प्रयोगशाला है, और उस प्रयोगशाला में नया प्रयोग हुआ है कि मल्टीपल मुख्यमंत्री का चेहरा देते हैं, जो जहां पे नाराज है तो थोड़ा बहुत नाराजगी कम हो जाएगी शिवराज सिंह के चौहान के प्रति, और वो दिख रहा है। ऐसा नहीं है सर कि बिल्कुल नहीं, उसके इंपैक्ट हैं। अब एक इसका माइनस पॉइंट ये है कि कहीं शिवराज सिंह के समर्थक कंफ्यूज ना हो जाए। आप ये तो कर रहे हैं कि कंपनसेट करने के लिए, लेकिन कहीं इसका एक निगेटिव भी इंपैक्ट हो सकता है, क्योंकि महिला एक बड़ी साइलेंट वोटर है मध्य प्रदेश में, जो बहुत बोलेगी नहीं लेकिन वो मामा की पक्की वोटर है, और अब उसका हस्बैंड भले बोले जा रहा है कि मैं कांग्रेस को वोट करूंगा, लेकिन महिला, उसी घर की महिला जाकर के वो मामा को वोट कर देगी, ये सत्य बात है। तो मामा का बेस इतना कमजोर नहीं है जितना लोग सोच रहे हैं या बताया जा रहा है। एंटी इनकम्बेंसी थोड़ी बहुत है। अब आपका एक और प्रश्न था कि सर्वे का टेक अवे क्या है, तो इस सर्वे में राजस्थान में उनके क्या नंबर है सर? 135-40 के आसपास है।
हाँ, एक, एक सौ एक सौ उनतीस से सैंतीस है शायद।
हाँ, तो हाँ, एक सौ उनतीस से सैंतीस, वही एक सौ पैंतीस चालीस जो हमें लग रहा है कि वो आएगा, तो ठीक है। लेकिन आपने कहा जो बैलेंस करने वाला, तो छत्तीसगढ़ तो मैं नहीं मानता, मध्य प्रदेश भी मैं नहीं मान रहा हूं। मध्य प्रदेश में मुझे लग रहा है कि एज जो है अभी भी बीजेपी के पास है, क्योंकि कांग्रेस उतनी तैयार अभी नहीं दिख रही है। आने वाले समय में जब चुनाव और हीटअप होगा और बीजेपी के बड़े-बड़े नेता मोदी जी की रैली और मोदी जी जब पिच पे बैटिंग करेंगे, राजस्थान में उन्होंने उठा दिया वो सरतन से जुदा का मुद्दा, मुझे लगता है कि हमास और इजराइल की भी एंट्री होने जा रही है और इनका जो प्रो मुस्लिम जाने का एक आदत हो गया ना कांग्रेस का, वो शायद डेंट करेगा। ये कर्नाटक नहीं है, ये बात हमको नहीं भूलना चाहिए कि कर्नाटक में बोम्मई के खिलाफ तो नाराजगी थी, लेकिन बीजेपी को डिच किया था किसी ने तो बीजेपी के ही सबसे बड़े खिलाड़ी थे। राजस्थान में ऐसा कुछ नहीं होने वाला और मध्य प्रदेश में ऐसा कुछ नहीं होने वाला। इसी वजह से मुझे लगता है कि टू वन का रेशियो शायद रहेगा। तेलंगाना में धूम धड़ाके के साथ, गाजे बाजे के साथ केसीआर की वापसी होती हुई मुझे स्पष्ट रूप से नजर आ रहा है।
वहां तो कांग्रेस को आगे बता रहे हैं एबीपी वाले।
अरे सर, मैं लिख के देता हूं, मैं लिख के दे रहा हूं कि कांग्रेस वहां पे आगे नहीं जाएगी और गाजे बाजे के साथ केसीआर लौट के आएंगे। इसीलिए बीजेपी ने जो है, अगर आप हम देखें ना, बीजेपी का सबसे प्रोमिनेंट फिगर जो तेलंगाना से था उसको वापस बुला लिया गया है यहाँ पे दिल्ली में, और बीजेपी के प्रयास एकदम से तेलंगाना में कम हो, एकदम से, और उसी का इंपैक्ट है कि तेलंगाना में केसीआर रिटर्न होगा सर। जी
जी, तो दर्शकों से अनुरोध है कि याद रखें डीएफआई jaipur dialogues 2023 4 और 5 नवंबर को ये तीनों विभूतियां जो आपके सामने हैं इस समय स्क्रीन पर, यह तीनों भी वहां रहेंगी और जम के और बिल्कुल फायर वर्क्स के साथ इलेक्शंस की चर्चा भी होगी। और अब चलते हैं आगे। धीरेन्द्र जी, आपकी टिप्पणी अभिषेक जी के और ओंकार जी के कथनों पर।
सर म्यूट है।
हाँ, ये बात बिल्कुल सही है कि जो ओंकार सर ने कही कि जिस तरह से ये हमास का हमला हुआ है, और चूंकि मैं ये बात अक्सर आपके साथ तो बहुत बार बात होती है, जो हम लोग अक्सर बात करते हैं कि जितना भी लिबरल लेफ्ट और ये तमाम लोग जो इस देश को, इतिहास को अफीम बना के सब चटाए हुए थे सत्तर सालों से, वो लोग बहुत लंबे कई पर्दे डालते हैं, पूरी चीजों पर पर्दे डालते हैं।
कुछ नेट का इश्यू है।
जी, आप कट गए हैं। इंटरनेट का
लेकिन
हमको लगा एक सेकंड के
मामला
आखिर में क्या होता
लिए।
गड़बड़ा है।
है कि वो
हम्म।
जी ओंकार जी, आप पर आता।
क्या भी
हाँ, हाँ। कुछ नेट का इश्यू है धीरेन्द्र जी के यहाँ। देखिए, बात ये है कि
जी हाँ जी, आएंगे तो वापस ले लेंगे उनको।
हाँ, हाँ। हमने ये ये कई बार देखा है संजय जी कि जब इस तरह की घटनाएं होती हैं तो रिएक्शन दोनों तरफ से होते हैं, दो तरफा होते हैं। अभी हम देख रहे हैं कनाडा में प्रदर्शन हुए हमास के समर्थन में और फिलिस्तीन के समर्थन में, लंदन में हुए। और आज सुबह मैं देख रहा था, ऑस्ट्रेलिया से खबर आ रही है, सिडनी में जो ओपेरा हाउस है वहाँ पर जाकर के कुछ कट्टरपंथियों ने नारेबाजी की है, डिस्टर्ब किया है, कुछ हमले करने की कोशिश की है, हमास के समर्थन में कुछ झंडे लहराए हैं। अब जो पहले की स्थितियां परिस्थितियां थी उनमें कई बार जो कहना चाहिए कि इस तरह की घटनाओं के मतलब प्रत्युत्तर नहीं होते थे, पर इधर के कुछ वर्षों में तो प्रत्युत्तर देने वाले भी तैयार हो गए हैं ना मानसिक रूप से। अब वो जवाब देते हैं, ऐसे नहीं जैसे ये लोग करते हैं, वो वोट के समय जवाब देते हैं और उसका नतीजा हम देख रहे हैं। हमने 2014 में भी देखा है, 19 में भी देखा है, बीच में भी बहुत सारे चुनाव हुए हैं, उनमें भी कहीं ना कहीं नेपथ्य में ये सारी चीजें थी। जी धीरेन्द्र जी, आप जुड़ गए हैं, अपना कंटिन्यू करिए।
अच्छा, मैं माफ कीजिए, मुझे दूसरे से जुड़ना पड़ा। ये दरअसल मेरा ये मानना है कि जिस तरह से आ, ये पूरे पर्दे साफ हो रहे हैं, आप ये देख रहे हैं कि वो अब भी कल कार्य समिति, मतलब इस तरह का कोई फैसला करना, और तो और आप ये देखिए सबसे ज्यादा जो लेफ्ट जिनको जिनकी सुबह आरएसएस को गाली देने से शुरू होती है और शाम वहां तक चलती है, वो अटल बिहारी वाजपेयी की उस टिप्पणी का इस्तेमाल कर रहे हैं कि देखिए उन्होंने क्या कहा था। ये तमाम चीजें अब मुझे लगता है कि चुनाव पे चूंकि जनता काफी ज्यादा सजग है, इंटरनेट है, और जिस तरह से jaipur dialogues की तरह कई संस्थाएं, कई सारी चीजें जो फैक्ट आधारित हैं, जिन पर लगातार बातचीत है, वो जरूर असर डाल रही है। और लोग इस बात को महसूस कर रहे हैं कि आप 17% की आबादी के साथ सबसे बड़े समूह को, जो बिहार की जनगणना का सर्वे का, जो सर्वे का सबसे बड़ा असर है, मुझे लगता है वो सबसे बड़ा असर ये है कि सबसे पहली डिमांड कोर्ट में जाके ये करनी चाहिए कि जो सबसे बड़ी संख्या है वो कैसे अल्पसंख्यक हो सकती है।
मतलब तो ये सारी चीजें चुनाव में असर डालेंगी। मुझे लगता है कि जिस तरह से ओंकार सर का कहना है, वो हो सकता है उनकी स्ट्रेटजी बीजेपी की रही हो मध्य प्रदेश में कि उनको एक अगर कोई कमजोरी है पिछली बार की तो इन तमाम जो ताकतवर लीडर हैं, कम से कम अपने एरिया में ताकतवर हैं, वहां से वो खींच के लाएं, उसके बाद तय कर लिया जाएगा। उसी तरह से जो राजस्थान का, हालांकि मुझे, मैं बहुत ज़्यादा उसमें ये नहीं मान रहा हूँ कि केसीआर बहुत स्ट्रॉन्ग पोजीशन में वहाँ ज़रूर हैं, लेकिन लड़ाई वहाँ सेकंड एंड थर्ड की है। बीजेपी ने कोशिश की है, क्योंकि जी कृष्ण रेड्डी को मैं जानता हूँ, लगातार कवर भी किया उनको जब वो स्टेट होम मिनिस्टर थे, होम मिनिस्टर स्टेट थे यहाँ पिछली सरकार में। एक बहुत डिलीजेंट लीडर है, बहुत ही मेहनती लीडर है और कम से कम बहुत गहरी समझ है हिंदुत्व की पे बातचीत उनसे करो या तमाम चीज़ों पे, तो मुझे लगता है कि बीजेपी ने वहाँ हार नहीं मानी है। हाँ, कांग्रेस की रैली में जिस तरह की भीड़ आई उससे कांग्रेसियों को खुद ही आश्चर्य हुआ, तो ये सारा कारण जरूर दिख रहा होगा। अगर राहुल गांधी पूरी कोशिश और पूरी मदद करेंगे बीजेपी की तो वहाँ बीआरएस काफी आगे आएगी, मुझे ऐसा लगता है।
हम्म, जी जी ओंकार जी।
तो मेरा तो मानना यही है संजय जी कि ये चीज़ें इम्पैक्ट करने वाली हैं। और देखिए इम्पैक्ट कैसे करती हैं। अ, जो मैंने आपको एक उदाहरण दिया था कि मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री थे जब पाकिस्तान के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई, और उसके बाद 2014 में जब नरेंद्र मोदी बने तो दो घटनाओं के बाद दो जवाब पाकिस्तान को ठीक-ठाक दिए गए, और केवल वहां तक सीमित रहे नहीं हैं नरेंद्र मोदी और उनकी सरकार। 5 अगस्त 2019 को जो घटना हुई है वो ऐतिहासिक है। इन चीज़ों के इम्पैक्ट दिमाग में रहते हैं लोगों के, लोग याद रखते हैं कि कौन सरकार किसको पोषित करती रही है, कैसे कैसों को पो-, पोषित करती रही है, और कौन सरकार ऐसों का इलाज करने में ताल ठोक करके, सीना चौड़ा करके और मजबूत बाहें करके मुकाबला करती रही हैं। आज आप देख लीजिए जम्मू कश्मीर में क्या स्थिति है, पहले क्या स्थिति होती थी, जरा वो भी याद कर लीजिए। रोज नहीं तो कम से कम तीसरे चौथे दिन दसवें दिन पत्थरबाजी होती थी, सेना के ऊपर पत्थरबाजी होती थी, सुरक्षा बलों के ऊपर पत्थरबाजी होती थी, कहीं ना कहीं खून बहा जाता था, घुसपैठ होती थी।
आतंकवादी कम से कम 2014 के बाद मुझे तो याद नहीं आ रहा है कि पठानकोट के आगे बढ़ पाए हैं। उनको वहीं न्यूट्रलाइज किया गया है, वहीं ख़त्म किया गया है। तो पब्लिक इन चीज़ों को देखती है और ये जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जब घटनाएँ होती हैं, इनका इम्पैक्ट ज़रूर चुनाव पर आपको देखने को मिलता है। लोग यूनाइट होते हैं, उनके दिमाग में कहीं ना कहीं ये चीज़ रहती है कि हमें सुरक्षा चाहिए, हमारे बच्चों को सुरक्षा चाहिए, हमें अपने आसपास का वातावरण, हमें देश सुरक्षित हाथों में चाहिए। जो लोग हमास का समर्थन कर रहे हैं या फ़लस्तीन के साथ खड़े होने की अभी भी बेशर्मी कर रहे हैं, उनको हम वोट क्यों देंगे? हो सकता है उनको इस तरह के सातवें बिंदु के रूप में बयान से मुसलमान उनके पीछे यूनाइट हो जाएं, लेकिन क्या पांचों राज्यों में मुसलमानों के इतने वोट हैं कि कांग्रेस को वो जिता ले जाएंगे और सत्ता के द्वार तक ला करके खड़ा कर देंगे? और बहुत सारी घटनाएं ये शो करती हैं कि मुसलमानों के वोट ना भी मिले तो सरकार बनाई जा सकती है। उत्तर प्रदेश में 2014, 2017, 2019, 2022 इसका सबसे ज्वलंत उदाहरण है। भारतीय जनता पार्टी को कितने मुसलमानों ने वोट डाला होगा, लेकिन 80 में से दोनों बार, एक बार 70 से ऊपर सीटें और एक बार बासठ सीटें भारतीय जनता पार्टी को अकेले मिल गई और दोनों बार पूर्ण बहुमत वाली सरकार 2017-2022 में बनाई। तो ये कांग्रेस, जैसा मैंने पहले कहा था, कांग्रेस खुद ही अपने पैर में कुल्हाड़ी मारती है। एक दौर था, बहुत लंबा दौर था, जब कम से कम तीन ऐसे वोटर थे जो कांग्रेस के पीछे खड़े रहते थे, उसको मजबूती देते थे। एक जिनके लिए ये अब बयान जारी करने लगे हैं हमास के समर्थन में और फिलिस्तीन के समर्थक में, समर्थन में, यानी मुसलमान, एक ब्राह्मण, सवर्ण और तीसरे दलित, इनके साथ ठुक करके खड़े होते थे और उसी के बेस पर फिर बाकी की जातियां और वर्ग भी कांग्रेस को वोट दे दी, दे दिया करती थी। लेकिन कभी इन्होंने बैठ कर के ठंडे दिमाग से आत्मचिंतन किया कि उन्नीस सौ चौरासी के बाद से आपको कभी भी इस देश की जनता ने पूर्ण बहुमत क्यों नहीं दिया? हमेशा कांग्रेस जो है वो लटके हुए जनादेश के साथ गठबंधन सरकारें या अल्पमत सरकारें क्यों बनाती रही?
आप अगर ऐसे कर्म करेंगे जैसे आप अब कर रहे हैं, तो फिर आपकी मदद कोई नहीं कर सकता है। और ये तो अच्छा है मेरे विचार से नरेंद्र मोदी के लिए और उनकी पार्टी के लिए। और ये तो मजाक भी किया जाता है, सोशल मीडिया पर भी कहा जाता है, जब राहुल गांधी की सांसदी बहाल हुई थी तब लोगों ने कहा था कि अब तो आसान हो जाएगा नरेंद्र मोदी के लिए, 2024 में और भी आसान होगा वापसी करने में। और देखिए आप, वैसे ही रास्ते निकालना शुरू कर देते हैं राहुल गांधी। जी।
जी, तो अभिषेक जी, अब आपके कमेंट्स हो जाएं, उसके बाद फिर हम दर्शकों के प्रश्नों पर चलेंगे। दर्शकों से अनुरोध है कि यदि प्रश्न पूछना चाहे तो अवश्य प्रश्न पूछ सकते हैं व्हाट्सएप के माध्यम से, सुपर चैट के माध्यम से।
देखिए सर, जो आध्यात्मिक गुरु फिलहाल राहुल गांधी के बदले हैं, उनको लगता है कि बिहार के अलावे वो पूरी देश की डेमोग्राफी की, पॉलिटिक्स की समझ रखते हैं। ये बात और है कि वो खुद अभी किडनी ट्रांसप्लांट करा के हैं, बीच बीच में शेल मोड में चले जाते हैं। लेकिन अब जरा आते हैं जिसकी जितनी भागीदारी, क्योंकि राहुल गांधी लगातार प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। इनफैक्ट कल तो कह दिया पत्रकारों को, अच्छा खड़े हो जाओ, कितने ओबीसी के हो, कितने एससी एसटी से हो। पत्रकार खुद टेंशन में है, राहुल गांधी का हिला हुआ है क्या। अब मैं बताता हूं इसका इंपैक्ट क्या होगा। बिहार के संदर्भ में बात करते हैं, जातिगत जनगणना हो गया। पिछले तीन दिन से सर बिहार में प्रोटेस्ट
अभिषेक अभिषेक जी, जो आदमी महाभारत में जीएसटी ढूंढ सकता है वो पत्रकारों को कुछ भी कह सकता है।
नहीं वो नहीं वो ठीक है, मैं समझ रहा हूं कि वो ठीक है, हिला हुआ है, वो ठीक है, लेकिन मैं रियलिटी चेक बता रहा हूं। बिहार में अति पिछड़ी जातियां जो जबरदस्त मोदी जी के समर्थन में खड़ी रही रही हैं 2014 में, 2000 इवन 15 में और 2019 में और 2020 में भी, वो कर क्या रही है बिहार में। उपेंद्र कुशवाहा कल से यात्रा पे निकल रहे हैं क्योंकि उनको लग रहा है कि कुशवाहा समाज की आबादी को कम करके दिखाया गया, तो हमारी आबादी ही कम हो गई तो हमारी भागीदारी कहां से होगी। उसी प्रकार से कल से धानुक समुदाय के लोग, धानुक जाति के लोग विरोध पे उतरे हुए, तेली लोग विरोध पे उतरे हुए हैं, बढ़ई विरोध पे उतरा हुआ है। उसी प्रकार से पासवान लोकसभा लोक जनशक्ति पार्टी वाले पासवान जी जो है, चिराग पासवान, उन्होंने तो प्रॉपर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके और बताया कि सिर्फ एक जाति नहीं, सिर्फ यादव समुदाय को छोड़ करके सबकी जाति कम कर दी गई क्योंकि उन्हीं को भागीदारी मिलनी है। तो ये कितना बड़ा बैकफायर करने वाला है राहुल गांधी को समझ में नहीं आ रहा है। एक्चुअल में कांग्रेस का नीति शुरू में यह था कि वो इस जनगणना के विरोध में रही थी, इसी वजह से आजादी के बाद अभी तक किया भी नहीं 1931 के बाद। अब एकदम से फ्लिप मार रहे हैं क्योंकि उनको लग रहा है कि मुसलमान तो उनके हैं बाकी जगह पे। तो लालू प्रसाद यादव को यह समझना चाहिए कि जो बिहार में यादव वहां पे ना, वहां उत्तर प्रदेश में अकेले उतने ब्राह्मण है, फिर वो भागीदारी तय हो जाएगी तो पता चला कि अखिलेश यादव कहेंगे कि हमारा यादव कम कर दिया।
वहां आठ ही परसेंट दिखाया क्योंकि वो तो बीस बाईस परसेंट भी सोच सकते हैं। अखिलेश यादव के इतने इंटेलिजेंसी है, मैं समझता हूँ राहुल गांधी को टाइट कंपटीशन देते हैं इस मामले में। सो, ये बैकफायर कर रहा है और ये बैकफायर लगातार, और इनका फोकस भी उसी पे, इसी वजह से मैंने कहा कि मध्य प्रदेश में ग्राउंड लेवल पे इनका कोई काम ही नहीं है। जाति की राजनीति हर जगह है और ये सही बात है, लेकिन उस जाति की जिसकी कम हो जाती है ना जनसंख्या, ये सिर्फ सोच रहे हैं कि इससे ऑब्जेक्शन सिर्फ एक वर्ग के लोगों को जिसे सवर्ण कहते हैं उनको होगा, ये बदल गया है क्योंकि सबको अब सत्ता में भागीदारी चाहिए। नौकरी तो हो, हो गया ठीक है, लेकिन जो अब उस सत्ता के उस कम्युनिटी के, चूंकि हर एक स्टेट में उस कम्युनिटी के पार्टिकुलर जो है नेता बन गए हैं, तो वो सब विरोध में है, चाहे राजभर हो या फिर उसी प्रकार से जब जाएंगे ना तो आप देखेंगे जयंत चौधरी भी एक समय बाद विरोध में आ जाएंगे। तो ये जो है नाइंटीज का रिपीट करने का प्लस मुस्लिम वोट का एक बहुत थका हुआ आइडिया है। दुनिया के सबसे अच्छी मैन्युफैक्चर करती थी एचएमटी की घड़ियां, वो आज शायद उतरेंगी, वापस मैन्युफैक्चर करेंगी तो कामयाब नहीं होंगी, क्योंकि समय बदलता है, लोगों का टेस्ट बदलता है। इस वक्त सोशल मीडिया के आने के बाद भारतीय हिंदू का जो भारतीय हिंदू का टेस्ट है वो नेशनलिज्म है, हिंदुत्व है, और इसको इतना आसान नहीं है तोड़ना, वो भी तब जब आप कहेंगे कि इरेडिकेट हिंदू को हम कर देंगे। तो कुल मिलाकर के राहुल गांधी जो कर रहे हैं वो बहुत अच्छा कर रहे हैं और हम सब जानते हैं कि ये star campaigner is back, so let's उसको वॉच करेंगे, वेट एंड वॉच करेंगे कि स्टार कैंपेनर बीजेपी के लिए कितनी सीटें बढ़ाते, बढ़ा तो दी है, ये तो ठीक है, लगातार बढ़ा दी है, लेकिन कितनी और बढ़ाते हैं।
मुझे मुझे प्रशांत किशोर का कथन याद आता है जब उनकी बातचीत चल रही थी कांग्रेस से और बाद में टूट गई थी, उसके बाद उन्होंने एक इंटरव्यू दिया था और ये कहा था कि भाई भारतीय जनता पार्टी के पास तीन ब्रह्मास्त्र हैं
हम्म हम्म
और उसमें से एक तो है लाभार्थी और दूसरा है राष्ट्रवाद और तीसरा है हिंदुत्व।
हम्म हम्म राइट,
अब कांग्रेस जो है इसमें अधिक से अधिक लाभार्थी पर मैच कर सकती है उल्टी पुल्टी फ्रीबीज अनाउंस करके, लेकिन बाकी दो पर वो मैच नहीं कर सकती।
ठीक बात।
आपको भी ध्यान होगा ये बात कही थी।
हम्म हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
और हमारे जो राहुल गांधी कांग्रेस पार्टी है वो ऐसे इशू पे चले गए हैं। मैं बताता हूं आपको राजस्थान की। राजस्थान में सबसे अधिक जो ऑब्जेक्शन है जातिवादी गणना से, वो जो वो ओबीसी रिजर्वेशन को जिसने पूरी तरह से हड़प लिया है यहाँ पर, और वो है जाट कम्युनिटी। वो बिल्कुल नहीं चाहती कि किसी भी तरह की अलग-अलग जनगणना हो। वो ओबीसी के नाम पर आप देखिए यहाँ इतना लंबा गुजर आंदोलन चला, वो इसीलिए चला क्योंकि जब जाट ओबीसी में आए तो गुजर जो है, जो अच्छा खासा वहाँ ऑक्यूपाई करते थे, वो आउट हो गए उससे।
हम्म।
तो गुजर आंदोलन का जो बेसिक था वो ये था।
वही सही बात।
और हमारे गहलोत जी से वैसे भी जाटों का पुरानी अदावत है, तो अब धीरे-धीरे आप देखिएगा कि वहाँ ये मैसेज जाने वाला है कि ये हमको आउट करने वाला है।
हम्म।
इसलिए आप
और राजस्थान भी बैकफायर।
मुझे तो नहीं लगता कि कांग्रेस कांग्रेस जो है वो 50 क्रॉस करेगी राजस्थान में। जी।
हाँ तो ठीक है, 140 के आसपास होना लगता है।
तो अब हम आपका अंतिम दो-दो मिनट का एक वक्तव्य ले लेते हैं और उसके बाद प्रश्न ले लेते हैं। जी धीरेन्द्र जी, एक शॉर्ट सम अप कर दें।
हेलो, मुझे लगता है कि ये जो पांचों चुनाव हैं, ये मतलब ये जो चुनाव होने वाले हैं, ये बड़े दिलचस्प हैं। हालांकि इनको किसी भी कीमत पे ये न माना जाए कि इनसे 2024 का नतीजा कोई बहुत ज़्यादा मतलब रखेगा, क्योंकि मैं पिछले चुनाव में ये शर्त लगा के आया था कि छत्तीसगढ़ में बीजेपी हार रही है विधानसभा में, लेकिन लोकसभा में बीजेपी पूरी ताकत के साथ लोकसभा में वापस आएगी। उसी तरह से आप मध्य प्रदेश में देखा आपने, उसी तरह से राजस्थान में देखा। तो मुझे लगता है कि ये चुनाव इस समय वैसे भी लोगों का जो ध्यान है, मैं मैं ये लगातार नोट कर रहा हूँ और ख़ास तौर से ये अपनी उसमें मीटिंग्स में बोलता भी हूँ कि देखिए हम लोग अभी भी से ही इसको आज से ही 24 की तैयारी पे बात करें, क्योंकि 23 के इन विधानसभा चुनाव पर बहुत कम उन राज्यों को छोड़ दे तो बाकी की दृष्टि अब जा ही नहीं रही है, क्योंकि तो बड़ी घटनाएं इतनी ज़्यादा हो रही हैं और इतने ज़्यादा। तो मुझे लगता है कि यहाँ बीजेपी भी काफ़ी रिलैक्स है और जब लोकसभा चुनाव में जाएगी तो अपने सबसे बड़े चेहरे के साथ जाएगी और सभी लोगों की नज़र अब उसी पर है। ये भी मुझे बहुत ज़्यादा बीजेपी के लिए चुनौती इसलिए लगती नहीं है अगर वो अपनी अंदरूनी फाइट छोड़ दें, क्योंकि कांग्रेस या विपक्ष ने सिर्फ जातिवादी गठबंधन के सहारे अपनी ताकत को आजमाने के अलावा और कोई पुरुषार्थ नहीं किया है जिसके सहारे उनको कोई अच्छा दिन देखने को मिल सके। जी।
जी ओंकार जी।
राजस्थान, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश भारतीय जनता पार्टी की सरकारें बनेगी।
छत्तीसगढ़ में थोड़ा सा टफ फाइट रहेगी, लेकिन सरकार भारतीय जनता पार्टी की ही बनेगी। मैं इसलिए कह रहा हूँ, मुझे पता है गलत भी हो सकता है, लेकिन मैं इसलिए कह रहा हूँ कि पिछले डेढ़ दशक की, दो दशक की जो राजनीति है भारत की, मुझे याद नहीं पड़ता है कि कांग्रेस पार्टी ने पाँच साल शासन करके कोई सरकार रिपीट की हो। कांग्रेस सरकारें रिपीट करना भूल चुकी है और जनता उस पर भरोसा करना भी, अब आंख मूंद करके भरोसा करना भी पसंद नहीं करती है। इसलिए ठीक है, बहुत सारे लोगों का कहना है कि छत्तीसगढ़ में कांग्रेस का पलड़ा भारी है, लेकिन जब चुनाव प्रचार अपने उरूज पर होगा, नरेंद्र मोदी की सभाएं होंगी और कहीं कुछ अगर कमी बेसी कहीं होगी तो मुझे लगता है कि वो भी कंप्लीट होगी। एज मुझे लगता है कि कांग्रेस का नहीं है, भारतीय जनता पार्टी का है। तेलंगाना में केसीआर ही रहेंगे, पूर्वोत्तर के मिजोरम में नेशनल मिजो नेशनल फ्रंट की ही सरकार रिपीट होगी। ना वहाँ कांग्रेस मजबूत है, ना वहाँ भारतीय जनता पार्टी मजबूत।
हाँ जी, बिल्कुल ठीक। और अभिषेक जी के पास चलते हैं वापस। वैसे तो वो अपनी बातें कर चुके हैं, लेकिन और कुछ ऐड करना चाहते हो तो ऐड कर सकते हैं।
नहीं, बड़ी मार्क करने वाली बात बोली है ओमकार सर ने कि रिपीट नहीं की है कांग्रेस ने, पर ये शायद छत्तीसगढ़ वही एक हो सकता है। मैं इस मामले में ये नहीं कह रहा है, लेकिन मुझे लगता है कि छत्तीसगढ़ कांग्रेस रिटेन करेगी। मध्य प्रदेश शायद कांग्रेस रिटेन, कांग्रेस वापस जीतना ही नहीं चाहती, अब ऐसा लग रहा है, क्योंकि तीन महीने पहले तक बिल्कुल मध्य प्रदेश चुनाव कांग्रेस के फेवर में था और ऐसा नहीं, नकुलनाथ और कमलनाथ प्रयास भी कर रहे थे। धीरेन्द्र शास्त्री जो हिंदुओं के सबसे बड़े मास पुलर हैं, उनको भी बुलाया था और जैसे ही इरेडिकेट वाला बयान आया था, अगले दिन नकुल और कमलनाथ दोनों साधु बीस बीस साधु संतों के चरण पखार रहे थे, चरण धो रहे थे और बयान का खंडन किया। लेकिन वो फंस कहाँ जा रहे हैं? जब प्रियंक खड़गे जैसे आदमी बयान देंगे जो कि कांग्रेस अध्यक्ष के बेटे हैं कि इरेडिकेट वाला बयान जो है वो ठीक है, तो इसी वजह से कांग्रेस फंसी हुई है। और आपको नहीं भूलना चाहिए कि कमलनाथ ने इसी अक्टूबर महीने में रैली होने वाली थी इंडिया अलायंस की, उन्होंने बंद करवा, बोला नहीं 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 होनी चाहिए ये, ये इंडिया अलायंस की रैली। सो बड़ा कॉन्शियस है, लेकिन अब जो है बीजेपी मोमेंटम की तरफ जा रही है। और एक फैक्टर है कर्नाटक में नरेंद्र मोदी की रैलियों को इंटीरियर जगह पे ट्रांसलेटर की आवश्यकता होती है, लेकिन मध्य प्रदेश में, और जैसे वर्ल्ड कप के समय या फिर क्रूशियल मैच के समय विराट कोहली फॉर्म में आ जाता है ना, मैं पिछले 15-20 दिन से नरेंद्र मोदी जी को देख रहा हूं, एकदम से अलग फॉर्म में चल रहे हैं। राजस्थान में जाएंगे, वहां आपने जातीय जनगणना की बात कर दी और इन्होंने क्या कहा, तब तो इसका मतलब यह है कि 85% हिंदुओं को ही सारा अधिकार मिल जाएगा, मुसलमानों के अधिकार खत्म हो जाएंगे। अब इसको कैसे देखेंगे इस बयान को, इसके कई संदर्भ निकाले जा सकते हैं। इसी वजह से मुझे लगता है कि 2-1 रहेगा। जी।
जी, और अब आप चलते हैं प्रश्नों पर। तो पहला प्रश्न हमारे पास आ रहा है माई सेल्फ से। क्या बात, What West did with Gaza, Western diplomats are doing same thing with northeastern states. Look at the conditions of Hindus and non-tribal living there. Look at Manipur. What are PM and all parties doing? Relevant नहीं है myself जी, आज हम कुछ और ही बात कर रहे हैं। जेबी जेपी जी, बीजेपी उदयनिधि को दंड देगी, ये भी रेलेवेंट नहीं है। हाँ, मनीष सर, सत्य स्वीकार करना पड़ेगा, मोदी जी ने भी ऐसे लोगों को आर्थिक रूप से संपन्न किया, गेहूं पहुंचाए जो हिंदुओं से नफरत करते हैं। और माफ कीजिएगा, 9 वर्षों में जेडी का रिसर्च है, लगभग 500 हिंदुओं का कत्ल, लिंचिंग हो चुकी है और एक पर भी शोक प्रकट नहीं किया है। बोले सर।
राजस्थान की रैली को सुनना चाहिए था फिर। टाइमिंग के खिलाड़ी हैं वो, वो, वो टाइम के अनुसार वो निर्णय लेंगे मोदी जी की कब बोलना है, कहाँ बोलना है, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे।
हम्म
सब लोग तो ट्विटर पे है नहीं, राजस्थान के कितने प्रतिशत लोग ट्विटर पे हैं? तो नरेंद्र मोदी ने जिस टाइम में कन्हैया जी के मुद्दे को उठाया है और जहां पे उठाया है वो बहुत महत्वपूर्ण। तो ऐसा नहीं है कि उन्होंने कंडेम नहीं किया है, लेकिन टाइमिंग, आप, आपको इस बात की नाराजगी हो सकती है कि टाइमिंग गलत है, टाइमिंग को लेकर के आपका प्रश्न हो सकता है, लेकिन नहीं उठाया। शायद देश का पहला ऐसा प्रधानमंत्री आया है जिसने हिंदुओं के लिए खुल करके अभी आवाज उठाई है। और पूरा का पूरा आप ये कह रहे हैं, पूरी की पूरी जियो पॉलिटिक्स बदल गई है, जहां पे कोई भी देश का कोई भी प्रोमिनेंट फिगर, चाहे वो पत्रकार हो या फिर लिबरल पत्रकार हो या देश की पार्टी है, राजद से लेकर कोई भी, सब जो है साइलेंट हो गई थी इजराइल के मुद्दे पे, वहां पे खुलकर के समर्थन देना। मैं वही बोल रहा हूं कि पिछले 15 दिन से आप नरेंद्र मोदी को देख सकते हैं, अलग फॉर्म में बैटिंग कर रहे हैं। जी।
आ, जी आ, अब है विघ्नेश प्रभु जी कह रहे हैं, in Chandigarh Brijmohan, Chhattisgarh Brijmohan Agarwal and Prabal Pratap Judev, in Telangana T Raja Singh and Sanjay Bandi need to be made as front horses on field. <laughs> Telangana में तो जिस दिन से सस्पेंड किया टी राजा सिंह से, उसी दिन से बीजेपी खत्म हो गई।
ये तो बिल्कुल स्पष्ट बात है। बृजमोहन अग्रवाल और प्रबल प्रताप जूदेव जी, कोई टिप्पणी?
<laughs>
जी Omkar ji।
No comment sir.
प्रबल पर, प्रबल प्रताप जो है वो एक अच्छे लीडर है निसंदेह, लेकिन फिर वही बात है कि इन्होंने कहा प्रमोट करना चाहिए, लेकिन बीजेपी ने पिछले चार साल में किसी लीडर को प्रमोट किया ही नहीं है। यही तो यही तो हम पिछले कई शो से डिस्कस कर रहे हैं कि छत्तीसगढ़ में जो मास लीडर नहीं है उनको पहले आप दिल्ली बुलाते हैं, फिर थक हार करके वापस रमन सिंह जी को करते हैं। तो शायद क्लियर नहीं थी और मे भी हो सकता है कि पिछले पांच साल नरेंद्र मोदी जी के लिए बहुत अलग तरह के रहे हैं, कोविड से लेकर के अलग अलग परेशानियों में जूझते जूझते रहे, तो हर जगह इलेक्शन पे वो फोकस नहीं कर सकते। ये काम था बीजेपी के केंद्रीय नेतृत्व से इतर जो है वो प्रदेश अध्यक्ष का, फिर राष्ट्रीय अध्यक्ष का, उस पे उन लोगों ने वो काम सही ढंग से नहीं किया, मुझे लगता है। जी।
एक्चुअल में क्या है कि ये ठीक है, उनका कमेंट, उनका स्वागत किया जाना चाहिए जिन्होंने ये सुझाव दिए हैं, लेकिन सबसे बड़ा चेहरा कौन है बीजेपी में और किनके नाम पर अलग-अलग राज्यों में चुनाव लड़े जाते हैं और स्टार प्रचारक कौन है? सबसे ज़्यादा वोट किसके नाम पर पड़ रहे हैं? स्टेट लीडरशिप में आप योगी आदित्यनाथ को छोड़ करके मुझे किसी एक राज्य में बता दीजिए जिसने अपनी ब्रांड वैल्यू स्थापित की हो या जो इतना लोकप्रिय हुआ हो कि उसका व्यक्तिगत असर मतदाताओं पर हो। मुझे तो कोई लीडर ऐसा दिखाई देता नहीं, और योगी आदित्यनाथ को जरूर कह सकते हैं। बाकी तो हर जगह नरेंद्र मोदी के नाम पर ही वोट पड़ते हैं, राज्यों के विधानसभा के चुनाव में भी उन्हीं के नाम पर वोट पड़ते हैं।
यही तो कॉमन कंप्लेन है ना सर। अटल जी आडवाणी जी के समय राज्य में शिवराज सिंह चौहान थे, उनके नाम पे पड़ रहा था। गुजरात में मोदी जी थे। इनफैक्ट मध्य प्रदेश, जिस छत्तीसगढ़ की हम बात कर रहे हैं, तीन चुनाव तक उन्हीं के नाम पे लड़ा गया है छत्तीसगढ़ में। तो ऐसा नहीं है। और बि, और बिहार में आपने नीतीश कुमार जी को पुश किया था तो नीतीश कुमार बन गए। नीतीश कुमार कोई मास लीडर नहीं थे, आपने वो लीडर बनाया। और बीजेपी के ऐसा नहीं है कि सिर्फ वही थी, सुषमा स्वराज जी को सेकेंड जनरेशन का लीडर बनाया गया, तो कई लोगों को बनाया गया। शायद अभी क्या है कि मोदी जी के समय मोदी जी का इतना बड़ा कद हो गया है कि कोई लीडर शायद पनप नहीं पा रहा उस पेड़ के नीचे।
मैं तो तीन राज्यों के इम्पैक्ट देख रहा हूं। एक हरियाणा, जहां कभी भारतीय जनता पार्टी 10-11 सीटों से ऊपर नहीं जाती थी, वहां 2014 में अपनी सरकार बनाई 46 सीट लेकर के।
सही बात है।
जिस महाराष्ट्र में मतलब दो ढाई दशक से भारतीय जनता पार्टी छोटे भाई की भूमिका में थी, नरेंद्र मोदी के आते ही बड़े भाई की भूमिका में हो गई।
ठीक बात,
जिस बिहार में नीतीश कुमार कॉलर खड़े करके रहते थे, वहां नीतीश कुमार तो 50 से नीचे चले गए, भारतीय जनता पार्टी 70 से ऊपर चली गई।
हाँ ठीक।
तो इम्पैक्ट जो है वो जितना भी चेंज हम देख रहे हैं अलग-अलग राज्यों में, वहाँ नरेंद्र मोदी के कद का ही है, उनकी लोकप्रियता का ही है।
जी।
जी, अगला प्रश्न है मनोज कुमार गोपालिया का। Should Modi not pitch on Hindutva line, especially in the backdrop of unfortunate incident of Israel attack by Hamas terrorists? देखिए, मैं हमने अभी आपको ये समझाया था कि इनके तीन प्लैंक्स हैं, खाली एक अकेले प्लैंक पे कोई चुनाव लड़ा नहीं जाता, न सफल हो सकते हैं। तीन प्लैंक हैं, राष्ट्रवाद है, हिंदुत्व है और आ, लोगों को वेलफेयर स्कीम से द्वारा लाभ पहुंचाना है, तो गुड गवर्नेंस जिसको बोलते हैं।
फ्रीबीज
तो इसी के साथ आज का ये कार्यक्रम हम यहीं पर विराम देते हैं और आप सभी दर्शकों को बहुत बहुत धन्यवाद।
लाभार्थी।
ओंकार जी को, अभिषेक जी को, धीरेन्द्र जी को, तीनों को बहुत बहुत धन्यवाद। आप याद रखें चार और पाँच नवंबर का जो हमारा महाकुंभ है उसमें सपोर्ट करने के लिए जो क्यूआर कोड है उसके माध्यम से आप सपोर्ट कर सकते हैं। एक बार पुनः जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
वंदे मातरम।
वंदे मातरम।